हेलो बच्चों, तो आज का जो टॉपिक है वो है anti cancer drugs, anti neoplastic drugs. इसी को हम बोलते हैं Anticancer ड्रग। दोनों चीज़ें सेम है, राइट। मीन्स जो कैंसर के ट्रीटमेंट में, नियोप्लास्टिक सेल्स के ट्रीटमेंट में जो Drugs दी जाती हैं उन्हीं को Anticancer या एंटी नियोप्लास्टिक बोलते हैं, राइट। अब एंटी नियोप्लास्टिक समझने के पहले या Anticancer ड्रग समझने के पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि आफ्टर ऑल ये कैंसर क्या है, नियोप्लास्टिक सेल्स क्या है, राइट। तो नियोप्लास्टिक क्या है? Uncontrolled cell division. जो हमारी बॉडी में सेल डिवीज़न होती रहती है, जैसे सपोज़ करो कि सबसे अच्छा एग्जांपल ये है कि जैसे कोई पेड़ है या कोई छोटा सा बच्चा होता है, वो ग्रोथ करता है, ग्रोथ करते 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 बड़ा हो जाता है। तो बड़ा कैसे होता है? सेल डिवीज़न होती है ना, सेल क्या मल्टीप्लिकेशन। भाई हमारी बॉडी की जो यूनिट है वो क्या है? एक सेल ही तो है, एक कोशिका ही तो है। ये कोशिकाएं बढ़ती जाती हैं, कॉलोनी बना लेती हैं और बढ़ते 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 बढ़ते, चाहे वो बोन की हो, चाहे स्किन की हो या किसी बॉडी के पार्ट की हो, क्योंकि भाई इन्फेंट स्टेज में सब कुछ छोटा छोटा होता है, धीरे धीरे करके बड़े होते जाते हैं, छोटे छोटे हाथ, छोटी छोटी उंगलियां, है ना। ये सब कैसे होता है? मल्टीप्लिकेशन से। यानी कि हमारी बॉडी के अंदर एक सिस्टम है, कंट्रोल्ड मैकेनिज्म, जो इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है कि कितना डिवीज़न होना है, राइट। इसीलिए स्टैंडर्ड हाइट होती है कि लगभग ये हाइट होनी चाहिए, ये वेट होना चाहिए इतनी एज पे। क्यों? ये कहाँ से ऑब्जर्व किया गया? इसकी एक स्टडी की गई है, इसी स्टडी के बेस पे ये सारी चीज़ें डिसाइड की गई हैं, ठीक। अब अगर ये जो कंट्रोल्ड मैकेनिज्म है बॉडी का, जो कंट्रोल करता है कि जो बॉडी में ये जो ग्रोथ फेजेस होती हैं, सेल के मल्टीप्लिकेशंस होती हैं, भाई ग्रोथ सेल साइकिल आप लोगों ने देखी होगी, G1, G0 phase, G1 है, M phase, G2 phase, ये जो फेजेस होती हैं जिसके थ्रू बॉडी हमारी जो सेल्स हैं वो हमारी रेप्लिकेट होती हैं, मल्टीप्लाई होती हैं, मल्टीप्लाई होके बनती जाती हैं। डेड सेल्स क्या होती हैं? डेड सेल्स ख़त्म होती जाती हैं, मल्टीप्लाई करके नई सेल्स, डॉटर सेल्स बनाती जाती हैं, ठीक। इस तरह से करके बॉडी की ग्रोथ होती है। ये तो मैकेनिज्म हुआ ग्रोथ का। अब बात आती है नियोप्लास्टिक, ये कब हो जाता है? ये नियोप्लास्टिक क्या है? नियोप्लास्टिक सेल्स का मतलब ये होता है अनकंट्रोल्ड सेल डिवीज़न, बराबर। अनकंट्रोल्ड यानी जो सेल डिवीज़न हो रहा है वो अनकंट्रोल्ड हो रहा है कहीं भी। जैसे मान लिया, सपोज करो ये सेल्स हैं, ये सेल्स डिवाइड हो रही हैं एक प्रॉपर मैनर में, ठीक, कि भाई ये ऐसे करके बढ़ती जाएंगी और बॉडी की ग्रोथ बढ़ती जाएगी। अब मान लिया ये अनकंट्रोल्ड हो जाए ना कहीं भी, भाई रोड पे हम चलते हैं, चौराहे पे ट्रैफिक सिस्टम होता है, ठीक, कि एक बार इधर वाला जाएगा ये क्रॉस करेगा, इधर वाला जाएगा, मीन्स आपस में किसी तरह का कोई हौच पौच नहीं होता है। मान लिया ट्रैफिक को हटा दिया जाए, इधर वाला भी जाएगा इधर वाला भी जाएगा, क्या होगा, एक्सीडेंट होगा, राइट। इसी तरह से बॉडी में जो कंट्रोल मैकेनिज्म कंट्रोल करना है कि इतना डिवीज़न होना है, ये ना हो के कोई किसी तरफ भागा चला जा रहा है। मान लिया इधर डिवीज़न होता चला जा रहा है, इधर बढ़ गया बड़ा सा, हाथ पे इधर बढ़ गया बड़ा सा है, शोल्डर पे बढ़ गया, पैर में बढ़ गया, तो ये सब क्या है, नियोप्लास्टिक सेल्स हैं। Uncontrol means control mechanism body का स्टॉप हो जाता है, ठीक। अब ये क्या एक तरह से फॉर्म ले लेते हैं ट्यूमर का। भाई ट्यूमर क्या है, यही तो है वो ट्यूमर आपका कैंसर है कि नहीं है, ये तो आपका डॉक्टर जब बायोप्सी करेगा, उसकी एनालिसिस करेगा माइक्रोस्कोप से उसकी सेल्स की कि वो सेल कार्सिनोजेनिक है कि नहीं, कैंसर कॉजिंग है कि नहीं, ये तो बाद में डिसाइड होगा। अनकंट्रोल्ड हो गया it means वो नियोप्लास्टिक सेल्स होंगी, राइट। अब ये दो तरह से होती हैं, एक होता है बेनाइन ट्यूमर और एक होता है मैलिग्नेंट ट्यूमर। बेनाइन ट्यूमर क्या है? Benign tumour simply uncontrolled cell division है। बॉडी के किसी भी पार्ट में कोई भी पार्ट ज़्यादा डिवीज़न हो जाए, मीन्स हाथ हमारा ऐसे बढ़ना है, थोड़ा सा यहाँ पे ऐसे निकल आया, यहाँ पे ऐसे निकल आया, यहाँ पे ऐसे निकल आया, किसी के यहाँ पे ऐसे निकल आया है, तो ये क्या है, बस ये है, इसकी खास चीज़ ये होती है बेनाइन ट्यूमर की, ये ग्रोथ इसकी स्लो होती है और ये बॉडी के अदर पार्ट पे क्या स्प्रेड आउट नहीं होता। और यही जब क्रोनिक हो जाता है, मैलिग्नेंट जिसे बोलते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर, ये क्या, इसकी ग्रोथ बहुत तेज होती है और ये अपने बॉडी के जो आसपास के टिश्यूज़ होते हैं, मीन्स किसी को यहाँ पे हुआ चेहरे पे, ठीक, चेहरे से लंग्स में पहुँच गया, लंग्स से लीवर में पहुँच गया, ठीक, लीवर से पैर में पहुँच गया, इंटेस्टाइन में पहुँच गया, ये स्प्रेड आउट होता है बॉडी में, इसलिए बहुत ही खतरनाक होता है, राइट। तो इसको क्या बोलते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर। अब जनरली क्या होता है ये, अब मेन चीज़ होता कैसे है, कैसे हो जाता है, एग्जैक्ट रीज़न किसी को नहीं पता, लेकिन जनरली ये माना जाता है कि कोई इंसान बहुत हैवी स्मोकिंग करता है, ठीक, किसी तरह की जो बॉडी के टिश्यूज़ हैं उनमें हैवी इरिटेशन होता है किसी भी चीज़ से, कोई डिजीज़ हो सकती है, वायरस अटैक कर सकता है, उसकी वजह से टिश्यूज़ में इरिटेशन स्टार्ट हो जाए, ठीक। Foreign body, chewing of excess tobacco, जो लोग बहुत ज़्यादा तंबाकू खाते हैं, वो भी ये सुन लो, उनके लिए भी बहुत खतरनाक है, बहुत कॉमन हो गया है ये। या बार बार एक्सरे कराना, आजकल कोरोना टाइम में डॉक्टर्स बार बार कहते हैं चेस्ट का सिटी स्कैन बार बार नहीं कराना चाहिए, हार्मफुल होता है। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी बार बार अगर एक्सरे के सामने एक्सपोज होगी तो ये कार्सिनोजेनिक हो सकता है। अल्ट्रावायलेट रेज, अल्ट्रावायलेट रेज बहुत खतरनाक होती हैं, इनको रोक के रखता है कौन? हमारे ओजोन लेयर। लेकिन अगर ओजोन लेयर ना हो, अल्ट्रावायलेट रेज सीधा हमारी स्किन में पड़ेंगी तो क्या होगा? कार्सिनोजेनिक होगा। ठीक, अब इसको ट्रीट करने के लिए ये सारी चीज़ें एंटी नियोप्लास्टिसिटी या Anticancer, इन सब चीज़ों को ट्रीट करने के लिए जो Drugs इस्तेमाल की जाती हैं उन्हीं Drugs को कहते हैं Anticancer drugs. अब कैंसर की थेरेपी बहुत तरीके से हो सकती है भाई। सबसे मेन चीज़ क्या, पहली चीज़ क्या हो सकती है? सर्जरी, मीन्स उस पार्ट को काट के हटा दिया जाए। कहीं पे भी आपको ट्यूमर नज़र आता है उसको काट के हटा दिया जाए, उसके बाद उसकी फिर एमआरआई कर लो, उसकी बायोप्सी कर लो, है एनालिसिस करके वो कार्सिनोजेनिक है कि नहीं। ठीक, एक तो ये पार्ट हो गया। रेडिएशन थेरेपी होती है। रेडिएशन थेरेपी में क्या होता है, इसमें रेडिएशंस दिए जाते हैं, heavy high dose of radiations, जिससे क्या आसपास की सेल्स पूरी की पूरी डेड हो जाती हैं, यानी कि उनका जो स्प्रेड आउट होना है, जो स्प्रेड होना है वो क्या होता है, स्प्रेड आउट होना बंद हो जाता है। ठीक, फिर केमोथेरेपी, केमोथेरेपी में क्या होगा, केमोथेरेपी में Drugs चढ़ाई जाती हैं, दवाएं जो हैं बॉडी में इंजेक्ट की जाती हैं, जिसकी वजह से इसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। स्टेम सेल है, restoring the blood formation. Stem cells क्या होता है, इसमें क्या होता है इस थेरेपी में, ये जो ब्लड सेल्स होती हैं रीस्टोर, वापस से ब्लड बनाना स्टार्ट कर देती हैं। ठीक, बहुत सारी हैं, टारगेट थेरेपी, हार्मोन थेरेपी है। अगर यही कैंसर लंग में हो गया तो लंग कैंसर, ब्रेस्ट पे हो गया ब्रेस्ट कैंसर, प्रोस्टेट पे हो गया प्रोस्टेट कैंसर, अलग अलग बॉडी में जहाँ जहाँ होता है, इंटेस्टाइन में हो गया इंटेस्टाइनल कैंसर, लंग में हो गया तो लंग कैंसर, जहाँ जहाँ होता है ये वहाँ वहाँ पे उसके नाम से जाने लगता है। ठीक, तो अब बात करते हैं ये जो एजेंट होते हैं जो इनके ट्रीटमेंट में यूज़ होते हैं उन्हीं को बोलते हैं साइटोटॉक्सिक एजेंट। ठीक है, इसके ट्रीटमेंट में तो क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, एजेंट को क्लासीफाई किया गया है। ठीक, सबसे पहला कौन सा है? एल्काइलेटिंग एजेंट। सबसे पहला है एल्काइलेटिंग एजेंट। ये क्या है? एल्काइल ग्रुप जो मॉलिक्यूल है हमारा, उसमें एल्काइल ग्रुप को क्या करता है, कैपेबल होता है इंट्रोड्यूस करने के लिए। जैसे पहला है इसका सब पार्ट है नाइट्रोजन मस्टर्ड की कैटेगरी है। इसमें कौन कौन से आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है Chlorambucil, दूसरा साइक्लोफॉस्फामाइड, राइट, फिर अगला एजिरिडीन, इसको इथाइलिन इमीन भी बोलते हैं, जिसका ड्रग है थियोटेपा। ठीक, एल्काइल सल्फोनेट, इसकी ड्रग कौन सी है? Busulphan, ठीक। फिर एंटी मेटाबोलाइट्स होती हैं दूसरी कैटेगरी, जिसमें methotrexate, mercaptopurine, azathioprine and fluorouracil, right. तो ये दो कैटेगरी हो गई। फर्दर कैटेगरी हम आगे देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हमने इसको पढ़ लिया, ठीक है। एंटी मेटाबोलाइट के बाद तीसरी कैटेगरी है plant product, right. Plant product में सब कैटेगरी कौन सी है? विनका एल्कोलाइड। विनका एल्कोलाइड में विनक्रिस्टीन एंड विनब्लास्टिन, ठीक। दूसरा पोडोफिलोटॉक्सिन, इसमें एटोपोसाइड और विंडेसिन। नेक्स्ट टैक्सेन में टैक्सोल और टैक्सोटेयर, ठीक है। एंटीबायोटिक्स में क्या है? Actinomycin C, mitomycin and daunorubicin hydrochloride. Last category कौन सी है? मिसलेनियस की है, जिसमें क्या है? Cisplatin, ठीक। तो ये तो हुआ हमारा क्लासिफिकेशन। अब जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Drugs हैं वो हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है कौन सी है? Chlorambucil, ठीक। Chlorambucil की जो ड्रग है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका Structure देखते हैं। Structure में सबसे पहले आप क्या बनाओगे? बेंजीन रिंग, ठीक। बेंजीन रिंग के बाद क्या लगेगा? 4 कार्बन लगेंगे, लास्ट वाले में COH, यानी कि इसकी अगर हम IUPAC की बात करें 1 2 3 4, ठीक। उसके बाद फोर्थ पोजीशन पे क्या लगी है? Benzene ring. अब बेंजीन रिंग की अगर नंबरिंग करें तो 1 2 3 4 5 6, बेंजीन रिंग की फोर्थ पोजीशन पे ये ग्रुप लगा हुआ है, ठीक। अब इस ग्रुप की भी अगर सब नंबरिंग करें तो 1 2 1 2, ठीक। तो हमारा नंबरिंग का काम लगभग पूरा हो गया। अब हम बात करते हैं किसकी? IUPAC की। IUPAC 4, देखो इधर से इधर से करते हैं, इसको हम जो है रूट चेन मान लेते हैं, ठीक। तो इधर से शुरू करते हैं, फोर्थ पोजीशन पे, ठीक। पहले फोर्थ पोजीशन पे बेंजीन लगा हुआ है, इसके फोर्थ पोजीशन पे 4, 2 लगे हुए हैं क्या? बेस, यानी 2 लगे हुए हैं क्लोरोइथाइल, भाई 2 कार्बन से इथाइल, एक क्लोरो से क्लोरो, ठीक। तो 2 क्लोरो यानी कि ये लगे हुए हैं क्या? 2 क्लोरो इथाइल। ये कितने लगे? 2, ये 2 क्लोरो है ना, दूसरी पोजीशन पे लगा है, तो 2 क्लोरो इथाइल, 1 और 2, यानी इसके लिए बेस किस पोजीशन पे है? फोर्थ पोजीशन पे है, ठीक। तो 2 क्लोरो इथाइल बचा क्या? ये रिंग कौन सी हो जाएगी? अमीनो फिनाइल, अमीनो फिनाइल, क्योंकि ये N है ना, H2 की जगह पे 2 क्लोरो इथाइल लग गया, तो यहाँ पे क्या बचा? ये अमीनो फिनाइल, और ये रिमेनिंग क्या है आपका? Butyric acid.
ठीक, IUPAC में कोई समस्या? ठीक, brand name Leukeran and Amboclorin, ठीक, ये इसके क्या हो गए Brand name, Leukeran and Amboclorin. और भी जो ज़्यादा आसान से पढ़े वो आप अपनी बुक से 2 या 3 Brand Name देख लीजिएगा। ठीक, इसके बाद हम Chlorambucil की Properties की बात करते हैं। वाइट कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर या ऑफ वाइट कलर का, वाइट या ऑफ वाइट कलर का क्रिस्टलाइन पाउडर होता है। प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल होता है वाटर में, प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल यानी पानी में घुलनशील नहीं होता है, नहीं तो तुम लोग क्या करते हो, सब घुलनशील है, सब कलरलेस है, ठीक, तो ऐसा नहीं है। तो इनसॉल्युबल इन वाटर। सॉल्युबल किस में किस में है? अल्कोहल में है, एसीटोन में है एंड क्लोरोफॉर्म में है। ठीक, मेल्टिंग पॉइंट इसका 64 से 66 डिग्री, 64 टू 66 डिग्री सेल्सियस होता है। इसमें स्लाइटली बहुत हैविंग स्लाइट स्मेल, बहुत हल्का सा ऑर्डर होता है। ठीक, स्टोरेज इसका एयर टाइट क्लोज कंटेनर्स और रेजिस्टेंट फ्रॉम लाइट। ठीक, Use की बात करते हैं। Use जितना कुछ जो है Anti-Neoplastic यानी Anticancer एजेंट की तरह होता है। इसका मतलब जो कैंसर होते हैं जैसे क्रोनिक लिम्फेटिक ल्यूकोमा, ठीक, ल्यूकीमिया या ovarian cancer, breast cancer, malignant lymphoma या किसी तरह का इम्यूनोसप्रेसेंट की वजह से अगर किसी तरह की अनकंट्रोल्ड सेल डिवीज़न होता है तो उसको क्या करते हैं, फिर से सही करने की कोशिश करते हैं। ठीक, ऑफिशियल्स क्या है, Chlorambucil BP and chlorambucil tablet BP and USP। ठीक, तो ये तो बात हुई हमारी किसकी, किसकी, Chlorambucil की। ठीक, इसके बाद हमारा नेक्स्ट कंपाउंड आएगा। तो नेक्स्ट हमारा है Busulphan. Chlorambucil हमने पढ़ लिया, ठीक, अच्छे समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हमारा Busulphan. यह है Busulphan का Structure. अगर नंबरिंग की बात करें तो ये है हमारी मेन रूट चेन। अब दोनों तरफ सेम फंक्शनल ग्रुप लगे हुए हैं, चाहे हम इधर से नंबरिंग करें चाहे इधर से नंबरिंग करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक, तो हम इधर से देखते हैं 1 2 3 4, ठीक, यानी 4 कार्बन की हमारी मेन रूट चेन है, ठीक है, लॉन्गेस्ट चेन है। तो अब IUPAC की जब बात करते हैं तो 4 कार्बन से ब्यूटेन, ये OH है, क्या है, OH, इधर भी OH है, H का सब्सटीट्यूशन करके SO2 CH3 group लगा है। ठीक, तो ये क्या हो गया, OH है तो ब्यूटेन डाइऑल, 1,4 यानी पहले 1 पोजीशन पे और फोर्थ पोजीशन पे OH ग्रुप लगा है, यानी ब्यूटेन 1,4 ब्यूटेन डाईऑल। और क्या लगा है, दोनों तरफ मीथेन है, यानी डाई मीथेन, SO2 क्या, सल्फोनेट। ठीक, तो 1,4 ब्यूटेन डाईऑल डाईमिथेन सल्फोनेट। ठीक, तो ये हमारा क्या हो गया IUPAC। Brand name माइलेरैन और माइटोसिन, ये इसके क्या हो गए, Brand Name हो गए। Properties में it occurs white crystalline powder, odourless, sparingly soluble in water but dissolve slowly as a hydrolysis. इसकी बहुत स्लो हाइड्रोलिसिस होती है वाटर में, लेकिन सॉल्युबल किस में होता है, अल्कोहल और एसीटोन में, राइट। मेल्टिंग पॉइंट इसका 114 से 118 डिग्री सेल्सियस रहता है। स्टोरेज क्या क्या स्टोरेज है इसका, stored in air tight close container, close containers and protected from light, protected from light. ठीक, अब Use की बात करते हैं। Use किस में क्या आता है, treatment of leukaemia, myeloid leukaemia या selective depressant action on bone marrow. जो अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन होने लगता है बोन मैरो में, उसको क्या करता है, ये कंट्रोल करता है। ऑफिशियल क्या है इसका, Busulphan BPIP and Busulphan tablet BPIP, right, tablet BPIP as per British Pharmacopoeia and Indian Pharmacopoeia. ठीक, तो नेक्स्ट कंपाउंड हमारा क्या बचा लास्ट, Cisplatin. इसमें प्लेटिनम है, दोनों तरफ NH2 NH2 और दो तरफ Cl group लगे हुए हैं, यानी di amino dichloro platinum, right. तो ये इसका हो गया IUPAC। Brand name की बात करें, प्लेटिनेक्स और प्लेटिनॉल, प्लेटिनम से बना है इसलिए प्लेटिनेक्स एंड प्लेटिनॉल इसका Brand Name है। Properties की बात करते हैं तो ये कैसा होता है, येलो कलर का पाउडर होता है और ऑरेंज कलर के क्रिस्टल्स होते हैं। येलो कलर का पाउडर और ऑरेंज कलर का क्रिस्टल होता है। डिकम्पोज होके ये जो येलो और ऑरेंज होता है डिकम्पोज होके क्या हो जाता है, ब्लैक कलर का एट 270 डिग्री सेल्सियस, राइट। और स्लोली सॉल्युबल होता है वाटर में। मेल्टिंग पॉइंट भी इसका 270 डिग्री सेल्सियस है, मेल्ट होना शुरू होता है, डिकम्पोज होके ब्लैक हो जाता है, राइट। स्टोरेज इसका air tight close container which is protected from light. Use की बात करें अगर तो Use किसमें, metastatic tumours, कहाँ पे होते हैं ये? टेस्टिस, ओवरी, यूरिनरी ब्लैडर, और इसको जो दिया जाता है वो आईवी रूट के थ्रू दिया जाता है। इसके ऑफिशियल्स हैं cisplatin as per British pharmacopoeia and cisplatin injection as per United State pharmacopoeia. तो उम्मीद है कि एंटी नियोप्लास्टिक या Anticancer drugs के बारे में आप लोगों को एक एक चीज़ क्लियर हो गई होगी। क्वेश्चन इससे एग्जाम में आता है, लास्ट ईयर भी आया था, मोस्टली शॉर्ट नोट आता है, कभी कभी इस पर यही तीन Drugs जो मैंने पढ़ाई, यही तीन ड्रग में से कोई ना कोई ड्रग आ जाती है। अगर आ जाएगी तो अच्छे से जिस तरह मैंने पढ़ाया है एक एक चीज़ जितना मैंने लिखा दिया है मोर देन सफिशिएंट, कुछ भी अलग से नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं। इसमें कुछ नहीं समझ में आता है या तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो या मुझे फ़ोन कर सकते हो या व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक। और कोई समस्या हो तो आप मुझे फ़ोन कर सकते हो, राइट। Okay, bye.